Hello everyone, welcome back to our channel online internship program. So आज के टॉपिक में जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है segregation के बारे में कि segregation कैसे होता है और कैसे रोक सकते हैं segregation को। क्लियर है? उससे पहले अगर जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन का बटन होगा उसको भी ज़रूर प्रेस करें। आने वाले टाइम में आपको डेली अपडेट देते रहेंगे, हर एक नया दिन आपको नए नए टॉपिक के साथ बताएँगे। ठीक है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए आपको बताते हैं segregation के बारे में।
सो segregation के बारे में आपको बताते हैं कि segregation होता क्या है। इस पिक्चर के थ्रू आपको हम बताएँगे कुछ डेफिनेशन, इसको पहले बता देते हैं। डेफिनेशन से आपको बहुत सारे चीज़ समझ में आएगा। Segregation वो होता है जो concrete को मिक्स कर देने के बाद जब हम लोग प्लेस करते हैं concrete का, ठीक है, तो उस टाइम क्या होता है, हमारा जो लार्जर पार्टिकल्स जो concrete में होता है वो स्मॉलर पार्टिकल से सेपरेट कर जाता है। ठीक है, जैसे कि हमारा जो एग्रीगेट है, गिट्टी जिसको बोलते हैं, कोर्स एग्रीगेट, वो हमारा बालू, गिट्टी और वाटर से संबंध जो होता है वो संबंध अगर तोड़ देता है तो उस सेपरेशन को क्या बोलते हैं हम लोग, segregation बोलते हैं। ठीक है, अलग-अलग पार्टिकल में हो जाना। ठीक है, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे गिट्टी आपका ऊपर की तरफ आ गया, जो आपका जो, आ, स्लरी पार्टिकल्स है वो अलग आ गया है। ठीक है, तो इसको आ, क्या क्यों होता है, किन कारणों की वजह से होता है, ये concrete में segregation किस वजह से होता है वो आपको बताते हैं। तो सबसे पहला क्या होता है कि अगर सही से concrete का concrete जब बना रहे हैं तो उस टाइम सही से प्रोपोर्शन, जैसे कि वाटर, सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट का प्रोपोर्शन अगर सही से नहीं लिए होंगे तो उस टाइम हमारा क्या होता है, segregation होने का चांसेस बढ़ जाता है। क्लियर है? कमिंग नेक्स्ट हमारा क्या होता है, जब हम लोग concrete को जब प्लेस करने के लिए जाते हैं, मतलब कि ट्रांसपोर्ट करते हैं, तो उस टाइम भी सही से हैंडल नहीं करते हैं। ठीक है, तो उस टाइम भी segregation होने का चांस हो जाए। जैसे कि मिलर से concrete हमारा जा रहा है, ठीक है, तो मिलर से जाते जाते टाइम में ज़्यादा टाइम हो गया। जानते हैं हम लोग कि सीमेंट का जो हमारा जो सेट होने का टाइम है वो थर्टी मिनट के अंदर सेट होने लगता है, उसका टेंडेंसी है सीमेंट का, तो ज़्यादा टाइम लग जाता है ट्रांसपोर्टेशन करने में concrete को। ठीक है, तो उसके बाद फिर हम लोग क्या कर देते हैं, अगर सेट करने लगता है तो उसमें वाटर, एक्स्ट्रा वाटर हम लोग मिला देते हैं। वाटर मिलाने के कारण से हमारा क्या होता है, concrete में segregation आने लगता है। समझ रहे हैं? तो उसके बाद कमिंग नेक्स्ट थर्ड पॉइंट बताते हैं, जो हम जब हम लोग concrete को प्लेस करते हैं, ठीक है, concrete को जब हम लोग प्लेस करने का टाइम आता है तो उस टाइम जो डेढ़ मीटर के हाइट पे ही प्लेस करना चाहिए। तो हम लोग जनरली क्या करते हैं, डेढ़ मीटर से ज़्यादा हाइट पर अगर प्लेस कर देते हैं तो वहाँ पर भी segregation आ जाता है। ठीक है, तो ये सब कारणों के वजह से ये सब रीज़न है segregation आने का। ठीक है, अब इसको रोक कैसे सकते हैं segregation को, वो आपको बताते हैं।
सो, कैसे रिड्यूस करेंगे हम लोग segregation को? उस time water cement ratio be in limit in concrete. पहला पॉइंट हमारा क्या है, जो वाटर सीमेंट का जो रेशियो हो वो प्रॉपर हो, ठीक है। अगर ज़्यादा होने के कारण से क्या होता है, हमारा concrete में segregation आने लगता है, ठीक है। Concrete should not be too wet and too dry. ज़्यादा अगर टाइट होगा या फिर पतला मसाला होगा, यानी कि वाटर ज़्यादा मिला होगा, तो उस टाइम भी segregation हो जाता है concrete का। और उसके बाद थर्ड पॉइंट आते हैं। थर्ड पॉइंट हमारा क्या बोल रहा है, never place concrete from larger height, मतलब कि ज़्यादा हाइट से concrete को प्लेस ना करें। जैसे कि मैंने बताया क्यों होता है, डेढ़ मीटर से ज़्यादा किसी हाइट से अगर प्लेस करेंगे concrete को तो उस टाइम हमारा segregation आ जाता है। क्लियर है? तो क्या कोशिश करना है कि डेढ़ मीटर से हाइट से हम लोग concrete से प्लेस करें। जनरली आप घर वगैरह बनाते हैं तो घर वाला वगैरह बनाने के टाइम देखते होंगे जो मज़दूर हमारा तसला लेकर जो concrete फेंकते हैं ऊपर से ही फेंक देता है। कोशिश करना चाहिए उसको बोले नीचे से आराम से बैठा कर फेंको, समझ रहे हैं। अगर उस तरीके से करेंगे तो उस टाइम concrete में segregation नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि पंप के थ्रू कंक्रीटिंग कर रहे हैं, ठीक है, पंप के थ्रू तो हमारा जनरली कभी हाइट ऊपर हो जाता है, कभी नीचे हो जाता है, तो कोशिश करना है कि जब पंप के थ्रू हम लोग कंक्रीटिंग करें तो उसका डेढ़ मीटर तक ही हाइट रहे ताकि हमारा segregation ना आए। Coming to the next point जो हमारा है, concrete transportation should be correctly and choose shortest route. जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले, जो उसमें किन कारणों की वजह से होता है, उसको ख़त्म करने के लिए क्या करना है, ये one of the main reason है जिसकी वजह से हम लोग concrete ये segregation को रिड्यूस कर सकते हैं concrete में। वो क्या है, ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए। जब हम लोग concrete का जो ट्रांसपोर्टेशन करेंगे उस टाइम हम लोग शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करें, ठीक है। ज़्यादा देर होगा तो हमारा जो सीमेंट का, जैसा मैंने बताया आपको, सीमेंट का टेंडेंसी है वो आधे घंटे के अंदर वो हमारा सेट करने लगता है। क्लियर है? तो कोशिश करना है कि कम से कम टाइम में concrete को ट्रांसपोर्ट कर दिया जाए। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा, the vibrator should not be use in concrete for right time, not too long and not too less. एक हमेशा करेक्ट टाइम पे वाइब्रेटर को यूज़ करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जनरली बीम वगैरह पे तो बहुत ज़रूरी है वाइब्रेटर को यूज़ करना, लेकिन ज़्यादा भी एक्सेस यूज़ ऑफ एनीथिंग कुछ भी ख़राब होता है। क्लियर है? तो एकदम करेक्ट टाइम में जितना ज़रूरत है तो उसी मुताबिक हम लोग यूज़ करें। क्लियर है वाइब्रेटर का? और don't allows concrete to flow, concrete को बहने ना दें, ठीक है। बहने से भी फिर वहाँ पे भी segregation आता आने लगता है। और अगर हमारा फॉर्म वर्क भी टाइट रहेगा तो उस कारण भी प्रॉब्लम होता है। और हमेशा कोशिश करना है जब वाइब्रेटर का यूज़ करें, ठीक है, जब कंक्रीटिंग के टाइम में वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं, जनरली वाइब्रेटर का क्यों यूज़ करते हैं, एयर वॉइड्स जो हमारा concrete में होता है उसको ख़त्म करने के लिए। अब ऐसे वाइब्रेटर को यूज़ वाइब्रेटर को यूज़ करने के टाइम एक एक चीज़ जहन में ज़रूर रखें कि जब भी वाइब्रेटर यूज़ करें तो फॉर्म वर्क के पे मत लगाएँ। फॉर्म वर्क पे अगर लगाएँगे तो हमारा फॉर्म वर्क हिल सकता है, जो हमारा शटरिंग जिसको बोलते हैं, समझ रहे हैं, जो शटरिंग जो सेंटरिंग होता है, ठीक है, जो बीम में हमारा फॉर्म वर्क यूज़ होता है और सेंटरिंग हमारा स्लैब में होता है, तो उसमें उस टाइम हम लोग ज़्यादा प्रेशर में फॉर्म वर्क पे के तरफ वाइब्रेटर को नहीं लगे तो क्या होगा, हमारा भागने लगेगा, concrete भागेगा, तो उस कारण से हमारा सेग्रीगेट हो सकता है मटेरियल, ठीक है। और हम लोग एक चीज़, एक दो चीज़ और कर सकते हैं इसमें, हम लोग पोज़ोलानिक मटेरियल को यूज़ करें, ठीक है, concrete में, और एयर इंट्रेजिंग एजेंट जो होता है हमारा एडमिक्सचर, उसको यूज़ करें concrete में। तो इन सब चीज़ों को यूज़ करने के बाद हमारा concrete में segregation नहीं आएगा। तो जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि पिक्चर में आप देख रहे हैं हमारा एग्रीगेट फुल टू नज़र आ रहा है, कहीं कहीं पे पूरा स्टील नज़र आ रहा है। तो ये सब कारण को, ये सब रीज़न है, कैसे ख़त्म करना है, रिड्यूस कैसे करना है, वो सारी चीज़ें आपको बता दी, क्यों होता है वो भी बता दिया। तो ये चीज़ आपको जहन में ज़रूर रखना है। तो एक बार फिर से रिवाइज़ कर देते हैं क्यों होता है। रीज़न यही है, जब हम लोग सही से प्रॉपर मिक्सचर ऑफ concrete का नहीं करेंगे तो उस टाइम पहला रीज़न है, हमेशा हमारा concrete का जो मिक्सिंग होना चाहिए वो प्रॉपर होना चाहिए, जो रेशियो के मुताबिक होना चाहिए, ठीक है। जो भी ग्रेड ऑफ concrete के हिसाब से हो, जितना हमारा सीमेंट मांग रहा हो या फिर एग्रीगेट मांग रहा हो, सैंड मांग रहा हो या वाटर मांग रहा हो। एक्सेस ऑफ वाटर भी हमारा वाटर सीमेंट रेशियो अगर ज़्यादा होगा तो फिर उस टाइम भी segregation आ सकता है। क्लियर है। और प्रॉपर हैंडलिंग ऑफ concrete भी नहीं करेंगे जब ट्रांसपोर्टेशन के टाइम, तो उस टाइम भी हमारा प्रॉब्लम होगा, ठीक है। और जो एक मेजर पॉइंट ये है, जब हम भी, जब हम लोग जब भी concrete को डेढ़ मीटर की हाइट से ज़्यादा एक्सीड ना करें, उस टाइम भी हमारा concrete सेपरेट कर सकता है, वहाँ पे segregation आ सकता है। क्लियर है। तो आज का टॉपिक यही था हमारा segregation के बारे में। अब आगे वाले नेक्स्ट वाले टॉपिक में आपको ब्लीडिंग के बारे में बताएंगे, ठीक है, ब्लीडिंग के बारे में बताएंगे। It is also kind of जो नुकसान करता है हमारा concrete में, ठीक है। कंक्रीटिंग करने के बाद का ये प्रॉब्लम है, ये कंक्रीटिंग करने के पहले का है जो segregation होता है। और ब्लीडिंग जो है कंक्रीटिंग करने के बाद जो हम लोग को नज़र आता है वो होता है ब्लीडिंग। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में ब्लीडिंग के बारे में डिस्कस करेंगे। टिल then take care और subscribe to our channel. Thank you.